हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से नई वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है बांग्लादेश वर्सेस आयरलैंड के बीच में जो ओडीआई का जो मैच खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करूंगा। हर एक प्लेयर का अपडेट कि कौन से प्लेयर को आपको एसएल में रखना है, कौन से प्लेयर को जीएल में, कौन से प्लेयर को मिनी जीएल में। तो बने रहें वीडियो में, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको सिक्स जीएल टीम प्रोवाइड करने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें, ताकि कंटिन्यू अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। फाइनल टीम आपको telegram channel पे कंटिन्यू प्रोवाइड की जाती है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो आज का जो हमारा मैच खेले जाने वाला है बांग्लादेश वर्सेज आयरलैंड के बीच में, तो क्या अपडेट रहेगी, किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है और किसको अपनी जीएल टीम में कैप्टन वॉइस कैप्टनशिप पिक करना है, पूरा एनालाइज करूंगा वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पर पिच की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर पिच है वो पेसर्स को थोड़ी अच्छी खासी मदद देने वाली है और यहाँ पर जो एवरेज स्कोर रहता है 220 से 260 के करीब आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। अगर आयरलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है तो आपको थोड़ा सा लोएस्ट स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करती है तो आपको यहाँ पर स्कोर थोड़ा अच्छा खासा देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो फॉर्म में है, यहाँ पर लिटन दास है और यहाँ पर मुस्तफिजुर रहीम यहाँ पर परफॉर्मेंस यहाँ पर कंटिन्यू यहाँ पर दे रहा है। और यहाँ पर अगर होसेन संता की बात करूँ तो ये भी आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है। और यहाँ पर काफ़ी सारे प्लेयर हैं जो आपको कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहे हैं, जैसे साकिब अल हसन है, ये भी आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो इन प्लेयरों के ऊपर हम कैप्टन वॉइस कैप्टनसी ट्राई करने वाले हैं और एक अच्छी ग्रैंड लीग टीम यहाँ से क्रिएट करने वाले हैं। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ विकेट कीपर की, तो यहाँ पर रहीम और लिटन दास दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लिटन दास भी आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं और आप इसको कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में भी ट्राई कर सकते हैं। रहीम को तो आपको कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करना ही करना है। यहाँ से आपके लिए संतों को आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो कैप्टन वॉइस कैप्टनसी। और यहाँ पर जब अगर मैं डेविड की बात करूँ तो इसका परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो, आयरलैंड के खिलाफ 114 पॉइंट फिर पैंसठ पॉइंट आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकता है और मैंने हर एक टीम में इसको ट्राई किया हुआ है। यहाँ से आपके लिए साकिब अल हसन है और यहाँ से जो अगले प्लेयर हैं यहाँ पर आप तस्कीन अहमद को ट्राई कर सकते हो यहाँ पर, और या जो अगला प्लेयर रहने वाला है अहमद को आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। यहाँ से होशन है, ये भी आपके लिए अच्छा खासा पिक है। तो इन प्लेयरों को आप कैप्टन वो इस कैप्टनसी में ट्राई कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं हमारी ग्रैंड लीग टीमों के ऊपर। उसके बाद हम एक स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करने वाले हैं। तो मैं कौन सी ग्रैंड लीग टीम के साथ खेलने वाला हूँ और आप यहाँ पर अपना कॉम्बिनेशन आप इस टीम जो मैं आपको six grand league team provide करूंगा आप उसके साथ अपना चेंजमेंट कर लेना। तो अब हम चलते हैं ग्रैंड लीग टीम जो मैंने पहले से ही क्रिएट कर रखी है, तो मैं आपको बैक टू बैक यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम के बारे में यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो मैंने कैप्टनसी में रखा है, यहाँ से रहीम के साथ कैप्टनसी, वॉइस कैप्टनसी साकिब अल हसन के साथ चार आपको यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन देखने को मिलेंगे, दो आपको ऑलराउंडर, चार आपको बैटिंग ऑर्डर, जो मेरी फाइनल नंबर एक की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। तो फाइनल नंबर एक की जीएल टीम हमारी कुछ इस प्रकार से रहेगी। तो अब हम बात करते हैं नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम। तो यहाँ से नंबर दो की ग्रैंड लीग टीम में मैं कैप्टन वॉइस कैप्टनसी जो ट्राई करने वाला हूँ, यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन के ऊपर थोड़ा सा यहाँ पर फोकस देने वाला हूँ। तो कैप्टन वॉइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पर ट्राई किया है दोनों प्लेयरों को, और यहाँ पर दो इस प्रकार के यहाँ पर चार बॉलिंग सेक्शन यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ, तीन ऑलराउंडर, दो यहाँ से बैटिंग ऑर्डर, दो आपको यहाँ पर विकेट कीपर ट्राई करना है, जो फाइनल नंबर दो की जीएल टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। तो दो जीएल टीम हमारी फाइनली हो चुकी है। अब हम बात करेंगे नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम। तो यहाँ से नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम में जो मैंने ट्राई किया है, यहाँ पर कैप्टनसी बैटिंग ऑर्डर में ट्राई करने वाला हूँ, वॉइस कैप्टनसी तकसीन अहमद को ट्राई करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर अच्छा खासा बॉलर है। यहाँ पर दो बैटिंग ऑर्डर, तीन आपको ऑलराउंडर यहाँ पर देने वाला हूँ, पाँच यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन, एक विकेट कीपर, जो फाइनल नंबर तीन की जीएल टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। तो आपके लिए इस टीम में काफ़ी सारे चेंजमेंट है, काफ़ी सारे कैप्टन वॉइस कैप्टनसी है, क्योंकि चार पाँच प्लेयर हैं जो कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो उनको उन प्लेयरों के ऊपर मैंने कैप्टनसी वॉइस कैप्टनसी ऑलरेडी लगा दी है और एक दो टीमों में रिस्क भी लिया हुआ है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी के ऊपर। तो फाइनल नंबर तीन की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन हमारा कुछ इस प्रकार से रहेगा। तो तीन जीएल टीम हमारी बैक टू बैक हो चुकी है और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलेगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, फटाफट से telegram channel ज़रूर ज्वाइन करें। अब हम बात करते हैं नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। तो यहाँ से नंबर चार की जीएल टीम में जो कैप्टनसी रखने वाला हूँ साकिब अल हसन के साथ मैं कैप्टनसी में जाने वाला हूँ। वॉइस कैप्टनसी रहीम के साथ जाऊँगा। पाँच यहाँ से बॉलिंग सेक्शन ट्राई किए हैं जो कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तीन यहाँ से ऑलराउंडर, दो यहाँ से बैटिंग ऑर्डर, एक विकेट कीपर। फाइनल नंबर चार की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन में तो चार जीएल टीम हमारी कुछ इस प्रकार से रहेगी। तो अब हम बात करते हैं नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। तो यहाँ से नंबर पाँच की ग्रैंड लीग टीम में यहाँ पर जो मैं ट्राई करने वाला हूँ कैप्टन वॉइस कैप्टनसी, यहाँ से कैप्टनसी के लिए मैं संतो को यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ और होशन को वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ से चार बॉलिंग सेक्शन, एक ऑलराउंडर और पाँच यहाँ पर बैटिंग सेक्शन, एक विकेट कीपर, जो फाइनल नंबर पाँच की जीएल टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है। तो पाँच जीएल टीम हमारी बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर हो चुकी है और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। तो अब हम बात करते हैं जो हमारी फाइनल नंबर सिक्स की जीएल टीम का कॉम्बिनेशन रहने वाला है वो किस प्रकार से रहेगा। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ फाइनल नंबर सिक्स की जीएल टीम का कॉम्बिनेशन, तो यहाँ से जो मैंने कैप्टनसी ट्राई किया है थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क भी लिया है ऊपर बैटिंग ऑर्डर में, क्योंकि यहाँ पर एल टक्कर के ऊपर मैं यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ एक विकेट कीपर, तीन यहाँ से मैं विकेट कीपर ट्राई करने वाला हूँ, चार यहाँ से बॉलिंग सेक्शन, दो ऑलराउंडर, दो बैटिंग सेक्शन। वो इस कैप्टनसी यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में ट्राई करने वाला हूँ और कैप्टनसी विकेट कीपर में ट्राई करने वाला हूँ फाइनल नंबर सिक्स की जीएल टीम में। तो छः जीएल टीम हमारी बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। तो अब हम बात करेंगे जो हमारी स्मॉल लीग की टीम रहेगी वो कौन से कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर बनने वाली है।
तो स्मॉल लीग टीम में यहाँ पर जो मैं ट्राई करने वाला हूँ, क्योंकि आपके लिए लेटिन दास भी इंपॉर्टेंट है, तो दोनों प्लेयरों के साथ आप जा सकते हो, लेटिन दास और रहीम। और यहाँ से मैं ओनली जो ट्राई करूँगा दो ही यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर ट्राई करूँगा। यहाँ से मैं दो ही यहाँ पर जो ट्राई करने वाला हूँ ऑलराउंडर, बाकी के सभी यहाँ पर मैं बॉलिंग सेक्शन में जाने वाला हूँ, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन यहाँ से बेस्ट यहाँ पर परफॉर्मेंस दे रहा है। यहाँ से अभी के लिए मैं चार बॉलिंग सेक्शन ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं एक जो और ट्राई करूँगा वो ट्राई करूँगा यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन। अब मैं बात करूँ यहाँ पर कैप्टनसी की, तो कैप्टनसी आप यहाँ पर साकिब अल हसन के साथ जा सकते हो, क्योंकि साकिब अल हसन बैटिंग में भी आपको थोड़ा ऊपर आपको देखने को मिलता है और ओवर भी आपको कम से कम पूरे ओवर आपको करवाते हुए नज़र आ सकता है। यहाँ से वो इस कैप्टनसी की बात करूँ, वो इस कैप्टनसी में मैं अभी के लिए जो ट्राई करने वाला हूँ यहाँ पर ई होशन के साथ जाऊँगा फाइनल स्मॉल लीग टीम में। तो ये मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहने वाली है। और कोई अपडेट आएगी वो आपको telegram channel पर मिल जाएगी। फटाफट से telegram channel ज़रूर ज्वाइन करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।